गाइस आपका आपका न्यू ब्लॉग में स्वागत है। आज गाइस हम दिखाएँगे आपको कि बरसात से gehun ki kheti को क्या फ़ायदा क्या नुकसान हुआ है। तो गाइस बारिश के बाद एक हवा का झोंका आया था तो खेत को देख इस प्रकार से नष्ट कर कर गया है। यह एक किसान की दर्द भरी कहानी है कि इतने प्यार से और लाड से फ़सल को पालता है, पनासता है, पानी देता है, उसको खाद बीज देता है और लास्ट में इस प्रकार से फिर फ़सल ख़राब हो जाती है। तो किसान का बहुत दिल टूट जाता है, चाहता है कि मैं या किसी पेड़ पर फांसा लेकर मर जाऊँ या मन करता है कि हम किसी कुएँ में कूद कर अपनी जान दे दे, क्योंकि उसकी सारी रोटी रोजी सब इसी में है, उसका मेहनत सारा इसी में है, जो भी है वह खेती है उसकी, यानी जॉब भी उसकी खेती है, नौकरी भी उसकी खेती है, उसका पैसा धंधा सब कुछ खेती है, उसमें से ही वह सब कुछ करता है, अपने फैमिली मेम्बर सबको उसमें से पालता है, उसमें से पढ़ाता लिखाता है, उसमें से सब करता है। तो गाइज़ इस प्रकार से है किसान की एक दर्द भरी कहानी। छोटे से पौधे को पाल पोस कर बड़ा करते हैं, जब ऐन मौके पे पकने के टाइम पर आता है, फ़सल उठाने का टाइम आता है, तो गाइस तब जार ये हाल हो जाता है, तो सारी मेहनत पर पानी फिर जाता है किसान की पे। सारी मेहनत है जो उसकी करी धरी है सब नष्ट हो जाती है। तो गाइस आप सपोर्ट करिए और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट में बताएँ कि हमें क्या है और उपाय करने चाहिए खेती के बारे में, क्या किस प्रकार से हम इसको अपनी गिरी हुई फ़सल को बचा सकें। तो गाइस हमें बताइए। तो मैं अब यहीं तक ही कर रहा हूँ। देखो guys, thank you, good bye. अब आपके लिए sirsu ki kheti और दिखाऊंगा। प्रकार से दोबारा फुटाव करने लग गई है। इसमें भी नुकसान है क्योंकि देखो फली आ चुकी है इसके अंदर और फली आने के बावजूद फिर से इसमें फूल आने, आने शुरू हो गए हैं। देखो जगह जगह से इस प्रकार से फूट रही है sirsu। तो ये भी एक काफ़ी नुकसान की बात है, ये भी काफ़ी नुकसान की बात है। ये देखो इस पर इस प्रकार से बूंदें जमी हुई हैं, बरसात का काफ़ी प्रभाव है। ये देखो गाइस, तो हम।